राम मंदिर के ट्रस्ट को लेकर विवाद छिड़ गया है। रामजन्मभूमि न्यास के अध्यक्ष नृत्य गोपाल दास का ये कहना है कि राम मंदिर बनाने के लिए किसी नए ट्रस्ट की जरूरत नहीं है, मेरा ट्रस्ट ही मुख्य कर्ता धर्ता रहेगा। जरूरत पड़ने पर और लोगों को शामिल किया जा सकता है। आपको बता दें कि सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र सरकार को तीन महीने में ट्रस्ट बनाने का निर्देश दिया है। कोर्ट के निर्देश के बाद केंद्र सरकार की ओर से AYODHYA में राम मंदिर के निर्माण की देखरेख के लिए ट्रस्ट के गठन की प्रक्रिया शुरू भी कर दी गई है। लेकिन अब रामजन्मभूमि के न्यास के जो अध्यक्ष हैं नृत्य गोपाल दास ने ये बड़ा बयान दिया है कि उनका ट्रस्ट ही इसका कर्ता धर्ता रहेगा, नए ट्रस्ट की जरूरत नहीं है। वहीं सरकार की अगर बात करें तो सरकार ने नए ट्रस्ट के लिए जो कमेटी का गठन है वो भी शुरू कर दिया है। लेकिन इस बीच जिस तरह से AYODHYA मामले पर कोर्ट ने अपना फैसला सुनाया है, तो तभी सुप्रीम कोर्ट की तरफ से आदेश जारी किया था।
पहले से ही रामजन्मभूमि न्यास बना हुआ है। न्यास माने वही ट्रस्ट। पहले से रामजन्मभूमि न्यास बना है, उसी में और संख्या बढ़ा करके वही रामजन्मभूमि न्यास ट्रस्ट हो जाएगा। राम जन्म का मंदिर का निर्माण शीघ्रातिशीघ्र, जल्दी से जल्दी ही मंदिर का निर्माण प्रारंभ हो जाएगा।